नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं क्या ज़्यादा डकार और पाद आना गंभीर बीमारी का संकेत है, इसी बारे में आज हम सभी जानेंगे। जी हाँ, डकार और पाद ऐसे दो जरिए हैं जिसके द्वारा शरीर में बनने वाली अनावश्यक गैस शरीर से बाहर निकल जाती है। हम जो भी कुछ खाते या पीते हैं वह हमारे शरीर में बहुत लंबा सफ़र तय करती है। इस दौरान उस भोजन से पोषक तत्व अवशोषित होते हैं। इसी समय बड़ी मात्रा में गैस भी बनती है। कुछ गैस वह भी होती है जो मुख द्वार से हमारे शरीर में प्रवेश कर जाती है। वैसे तो डकार और गैस के निकलने को अच्छा माना जाता है, पर यदि डकार बहुत ज़्यादा आए तो इसे गंभीरता से लेना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा डकार अल्सर, पथरी, पेट में गड़बड़ी और पाचन संबंधी समस्या की ओर इशारा करती है। सामान्य अवस्था में डकार बनने के कारण गर्म चाय और कॉफ़ी के सेवन के समय हवा मुंह में चली जाती है। जी हाँ, चूसने वाली चीज़ें ज़्यादा खाना जैसे कि टॉफ़ी, बॉटल ऊपर करके पानी पीना, कोल्ड ड्रिंक और शराब पीने से, पत्ता गोभी, मूली, राजमा, फ्रेंच बीन्स, दालें और मटर का ज़्यादा सेवन करना सामान्य से ज़्यादा डकार आने के कारण। भोजन नलिका, जी हाँ, इसमें पेट का एसिड भोजन नलिका में प्रवेश कर जाता है, इस वजह से डकार अधिक आती है। अल्सर, पेट में अल्सर होने पर भी डकार ज़्यादा आती है। यदि डकार के साथ दर्द भी होता है तो इसे गंभीरता से लें। एसिडिटी, पेट में एसिड का बनना एसिडिटी कहलाता है। ऐसे में डकार बहुत ज़्यादा बनती है। आंत में संक्रमण, आंतों में अक्सर बहुत से बैक्टीरिया पैदा होते हैं, परंतु यदि छोटी आंत में संक्रमण हो जाए तो ऐसी स्थिति में गैस ज़्यादा बनने लगती है। पाद या गैस छोड़ना, जी हाँ, पाद यानी कि फाट। जी हाँ, इस नाम को सुनते ही हमारे भाव एकदम बदल जाते हैं। कोई हंसने लगता है तो कोई गुस्सा करने लगता है। बात करें पाद की तो ये एक ऐसी हवा है जो हम न चाहते हुए भी अपने शरीर से निकाल ही देते हैं। हम इसे कितना भी रोकने की कोशिश करें लेकिन ये कुछ भी करके हमारे शरीर से बाहर चली जाती है। पाद को हम नहीं रोक सकते, ठीक उस तरह जिस तरह हम डकार को नहीं रोक सकते हैं। वैसे तो लोग पाद शब्द बोलते नहीं हैं क्योंकि यह शब्द उन्हें असहज लगता है और वे इसे गलत मानते हैं। लेकिन क्यों? जब आपको पादने में शर्म नहीं आती है तो बोलने में क्यों पादना? एक सकारात्मक क्रिया है पादना, जो कभी-कभी सार्वजनिक स्थान में हो जाती है तो कभी-कभी बंद कमरे में, कभी-कभी किसी के भी सामने हो जाती है तो कभी-कभी अकेले में भी हो जाती है। पाद से बदबू क्यों आती है? पादने के बाद उसमें से आने वाली बदबू हम सभी में से कोई बर्दाश्त नहीं कर पाता है, वो भी नहीं जो पाद छोड़ता है। ऐसे में वो बदबू क्यों आती है ये हम सभी शायद नहीं जानते हैं। तो चलिए आज हम बताते हैं आपको कि आखिर ऐसा क्यों होता है। दरअसल हम दिन भर में बहुत कुछ खाते पीते हैं, ऐसे में कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनमें सल्फ़र पाया जाता है। यही सल्फ़र हमारे शरीर में जाने के बाद टूट जाता है और उसके बाद इसके अंदर से हाइड्रोजन सल्फाइड निकलती है, जिसकी बदबू एक सड़े हुए अंडे के समान होती है, जो हमारी पाद के रूप में निकलती है। मतलब साफ है कि अगर आपने कोई ऐसी चीज़ खाई है जिसमें सल्फर था तो आपको पाद में बदबू आना स्वाभाविक है। पादना बुरी बात क्यों है? अब बात की जाए पाद की, तो लोगों ने शुरू से ही यह माना है कि यह एक बुरी आदत है, लेकिन यह गलत है। पादना एक अच्छी आदत है। इससे यह पता चलता है कि आपकी सेहत अच्छी है और आप पूरी मात्रा में फाइबर खा रहे हैं। पेट की गैस के लिए 10 सबसे आसान घरेलू उपायों के बारे में अब आइए जान लेते हैं। नींबू, जी हाँ, नींबू के रस में एक चम्मच बेकिंग सोडा मिला करके सुबह के वक्त खाली पेट पीने से गैस की समस्या से निजात मिलती है। इसे गर्म पानी के साथ भी पिया जा सकता है। काली मिर्च, काली मिर्च का सेवन करने पर पेट में हाजमे की समस्या दूर हो जाती है, जिससे गैस नहीं होती है। इस समस्या को दूर करने के लिए दूध में काली मिर्च मिला करके आप ले सकते हैं। हींग, एक गिलास गर्म पानी में हींग मिला करके पीने से गैस में लाभ होता है। यह प्रयोग दिन में तीन बार करने से गैस की गंभीर अवस्था में भी लाभ होता है। इसके अलावा सिर्फ गर्म पानी पीने से भी पाचन की समस्या दूर होती है। छाछ और धनिया, पेट में जलन होने पर धनिया पत्ती को कच्चा खाने से लाभ होता है। इसके अलावा छाछ में भुने हुए धनिए के पत्ते डाल करके पीने से भी गैस की समस्या में लाभ होता है। छाछ और काला नमक, छाछ में काला नमक और अजवाइन मिला करके पीने से भी गैस की समस्या में काफ़ी लाभ मिलता है। गैस से तुरंत निजात पाने के लिए यह एक काफ़ी असरदार उपाय है। दालचीनी, जी हाँ, दालचीनी भी गैस की समस्या से निजात दिलाने में सहायक होती है। इसके लिए दालचीनी को पानी में उबाल करके ठंडा कर लें और सुबह खाली पेट पिएं। इसमें शहद मिला करके पिया जा सकता है। लहसुन, लहसुन भी गैस की समस्या से निजात दिलाता है। लहसुन को जीरा, खड़ा धनिया के साथ उबालकर इसका काढ़ा पीने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। इसे दिन में दो बार पीना बेहतर होता है। इलायची और अदरक, दिन भर में दो से तीन बार इलायची का सेवन पाचन क्रिया में सहायक होता है और गैस की समस्या नहीं होने देता है। इसके अलावा रोज़ एक अदरक का टुकड़ा चबाने से भी लाभ होता है। पुदीना, पुदीने की पत्तियों को उबाल कर पीने से गैस से निजात मिलती है। इसके अलावा बाजार में उपलब्ध पुदीने को पानी में मिला करके भी पिया जा सकता है। नारियल पानी, रोज़ाना नारियल पानी सेवन करना गैस का फायदेमंद उपचार है। इसके अलावा सेब का सिरका भी गर्म पानी में मिला करके पीने से लाभ होता है। आलू के रस का खाली पेट सेवन करने से भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।